हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको सूत के बारे में बताने वाला हूँ। Measuring tape में सूत को कैसे पढ़ा जाता है, आखिर सूत क्या होता है, एक सूत, दो सूत, तीन सूत, चार सूत, पाँच सूत, इन सब के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे लिखा जाता है, कैसे पढ़ा जाता है और इसका mm में कन्वर्जन भी हम इस वीडियो में कर लेंगे। तो ये वीडियो, चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। ये समझते हैं कि सूत क्या होता है। तो देखिए, एक इंच को आठ इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, जिसे कहा जाता है सूत, यानी कि एक इंच में आठ सूत होते हैं। अब Measuring Tape में कैसे देखेंगे हम सूत को? देखिए, ये तो आपको पता है, यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो एक इंच है, यहाँ से यहाँ तक का जो है वो दो इंच है, यहाँ से यहाँ तक का तीन इंच है। अगर हम सेंटीमीटर में बात करें तो यहाँ एक सेंटीमीटर है, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक दो है, यहाँ से यहाँ तक तीन है। तो इस वीडियो में मैं सूत के बारे में बताने वाला हूँ, तो हम इंच और सूत के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, ये हुआ यहाँ से यहाँ तक एक इंच, यहाँ से यहाँ तक हुआ, ये भी एक इंच हुआ यहाँ से यहाँ तक, है ना, यहाँ से यहाँ तक होगा दो इंच। तो सूत क्या होता है, एक इंच को आठ इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। आप ध्यान से देखिए, मैं कैमरे के नज़दीक ला रहा हूँ इसको। देखिए, ये पहला डिवीज़न है एक, ये दूसरा डिवीज़न है दो, ये तीसरा डिवीज़न है तीन, चौथा डिवीज़न है चार, है ना, ये पांचवा है पाँच, ये छठवां डिवीज़न है और ये सातवां डिवीज़न है, ये वाला लाइन जो है, और फिर ये है आठवां डिवीज़न। यानी कि इतना हुआ एक सूत, यहाँ से यहाँ तक हुआ दो सूत, अगर यहाँ से यहाँ तक का लेंथ मेजर करूँगा तो तीन सूत, यहाँ से यहाँ तक का लेंथ मेजर करूँगा चार सूत, यहाँ से यहाँ तक का मेजर करूँगा पाँच सूत, यहाँ से यहाँ तक का छः, और यहाँ से यहाँ तक का सात, और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस यानी कि एक इंच को अगर हम मेजर करेंगे तो होगा आठ सूत। इसका मतलब क्या हुआ कि एक इंच में आठ सूत होते हैं। अगर मैं ये कहूँ एक इंच में आठ सूत होते हैं, तो अब इसका पूरा कैलकुलेशन और कन्वर्जन एक के बाद एक मैं आपको बताते जाता हूँ।
तो फ्रेंड्स, हमने स्केल में एक इमेज ले लिया है एक इंच का, और एक इंच में आठ सूत होते हैं तो उसको हमने सब डिवाइड कर दिया है। एक इंच में आठ सूत होते हैं जबकि पच्चीस दशमलव चार एम एम होता है। तो अगर हमें सूत को एम एम में निकालना है तो हम क्या करेंगे, एक इंच यानी कि पच्चीस दशमलव चार एम एम को आठ से डिवाइड दे देंगे तो ये आ गया three point one seven five M M, यानी कि एक सूत में होता है तीन दशमलव एक सात पाँच एम एम। अगर मैं आपसे कहूँ एक सूत कितना होगा, three point one seven five M M.
तो फ्रेंड्स, एक सूत जो होगा उसे हम एक बटा आठ इंच लिखेंगे
एक बटा आठ इंच लिखेंगे और three point one seven M M होता है। इसी तरीके से दो सूत अगर हम कहें तो वो होगा दो बटा आठ, लेकिन इसे फिर से डिवाइड कर देंगे टू से तो दो सूत को एक बटा चार इंच कहा जाएगा और उसमें आएगा six point three five M M. ऐसे ही तीन सूत को तीन बटा आठ इंच लिखेंगे और अगर हम इसे एम एम में कन्वर्ट करें तो तीन सूत में nine point five two five M M होता है। चार सूत, जिसे कि आधा सूत भी कहा जाता है, उसे फोर बाय एट इंच है, लेकिन इसे फिर से टू से डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा वन बाय टू इंच और ये हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट सेवन एम एम। अगर हम पाँच सूत कहें तो वो हो जाएगा पाँच बटा आठ इंच और अगर एम एम में कन्वर्ट करें तो fifteen point eight seven five M M होगा। छः सूत जो होगा वो six point sorry six by eight inch, लेकिन इसे फिर से टू से हम डिवाइड कर सकते हैं तो छः सूत को तीन बटा चार इंच कहा जाएगा और तीन बटा चार इंच यानी कि उन्नीस दशमलव शून्य पाँच nineteen point zero five M M, छः सूत में nineteen point zero five M M होगा। सात सूत में इसी तरीके से सेवन बाई एट इंच होगा और इसे twenty two point two two five M M भी कहा जा सकता है। वैसे ही आठ सूत यानी कि एक इंच, एक इंच में आठ सूत होते हैं और आठ सूत जो है वो एक इंच के बराबर होता है। अगर इसे हम एम एम में कन्वर्ट करें तो twenty five point four M M आएगा। तो फ्रेंड्स ऐसे आप लिख सकते हैं सूत को, और सूत एम एम में कन्वर्जन, सूत का एम एम में कन्वर्जन भी आप यहाँ से समझ गए। तो दोस्तों ये वीडियो थी हमारी सूत के ऊपर। आपने सीखा Measuring Tape से कैसे हम सूत को देख सकते हैं और कैसे मेज़र कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। Measuring tape के बारे में और भी एक वीडियो है जिसमें डिटेल मैंने बताया है कि इंच में, एम एम में, सेंटीमीटर में, मिलीमीटर में, फुट में कैसे मेज़र करते हैं, Measuring Tape को कैसे रीड करते हैं, वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। इस वीडियो के एंड पर वो वीडियो उसके एंड स्क्रीन दे दूंगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको एक परसेंट भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।